हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? Welcome to smart movies walk channel. और आज हम review करेंगे बॉलीवुड की तरफ से तीन trailer रिलीज़ हुए हैं, जिसमें सबसे पहले मैं नाम लेना चाहूँगा अंतिम सलमान भाई का trailer. उसके बाद मैं नाम लेना चाहूँगा Babli and Bunty, Saif Ali Khan star and Rani Mukherjee. उसके बाद नंबर तीन पे मैं नाम लेना चाहूँगा बॉलीवुड का सबसे फेमस और सबसे ख़तरनाक trailer जो अभी तक आया है बॉलीवुड की हिस्ट्री में। इससे ज़बरदस्त trailer तो मैंने आज तक कभी देखा ही नहीं, और मेरा खुशनसीबी है कि मैंने इस trailer को देख लिया, लेकिन मुझे इस trailer को देखने के बाद डॉक्टर के पास ही जाना पड़ेगा, लग तो ऐसी रहा है। तो गाइस आइए बात कर लेते हैं अभी हाल ही फिलहाल में रिलीज़ हुए तीन trailer, अंतिम सलमान भाई का trailer और जॉन इब्राहिम का trailer Satyameva Jayate 2। अब मैं क्या कहूँ इस trailer को कि बॉलीवुड अपनी वापसी कर रहा है। जिस तरह की बॉलीवुड मूवीज़ बनाता है, मुझे लगता था कि उधम, सरदार उधम की मूवी आई थी, बिल्कुल माइंड ब्लोइंग ज़बरदस्त मूवी थी, और भी अच्छी रियलिस्टिक मूवीज़ बॉलीवुड में बन रही थी। मुझे लग रहा था कि बॉलीवुड अच्छी, लेकिन कहते हैं ना कि आदमी अपने पिछले कर्मों को नहीं भूलता है और वापसी ज़रूर करता है। तो गाइज बॉलीवुड वापसी कर रहा है ऐसी मूवी को लेकर जिसमें चीख चीख के चीख चीख के देशभक्ति बताई जा रही है, और ऊपर से सोने पे सुहागा के उसमें हमें दिखाए गए हैं जॉन इब्राहिम के तीन रोल। उसमें दिखाए तो तीन रोल गए हैं, लेकिन एक्चुअली में पता नहीं है, हो सकता है दस बारह रोल भी निकल जाए उनके, मतलब दस बारह रोल हों उनके। लेकिन एक तो जॉन इब्राहिम से एक्टिंग आती नहीं है, और जिस मूवी में आते हैं वो चीख चीख के एक्टिंग करते हैं, चीख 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 के। अब वो इस जगह इस trailer में एक हॉस्पिटल में चीख रहे हैं। अब हॉस्पिटल में चीखने का मतलब आप समझ ही रहे हो कि और दो तीन पेशेंट भी उन्हें उनकी चीख से निकल सकते हैं ऊपर को, और पहले ही उनका टिकट कट सकता है। तो इतनी मतलब अब मैं क्या कहूँ कि बॉलीवुड ऐसी ही फिल्में, बॉलीवुड इंडिया में ऐसी ही फिल्में ज़्यादा चलती हैं, और जो मास जो बिल्कुल ही क्या कहूँ हमारी नीचे वाली जो मास ऑडियंस ऑडियंस है वो यही मूवी देखना पसंद करती है, और रियलिस्टिक मूवीज़ का कोई ज़्यादा स्कोप इंडिया के अंदर है नहीं। ऐसी मूवी जो वाहियात मूवी होती हैं जिनमें न सर होता, न पैर होता, न एक्टिंग होती, न स्टोरी होती, कुछ होता ही नहीं है, ऐसी मूवी तो इंडिया में चल जाती हैं। लेकिन अगर कोई ज़्यादा मेहनत करके और अच्छी कहानी के साथ मूवी आए तो वो मूवी चलने का कम चांसेस रहता है इंडिया के अंदर। तो हमारी ऑडियंस इसी तरह की है जो जॉन इब्राहिम को चीखते हुए देखना पसंद करती है, ना कि एक्टिंग देखते हुए। मुझे तो ऐसा महसूस होता है कि पता नहीं क्यों मार्वल वाले जॉन इब्राहिम को रोल के लिए कन्विंस क्यों नहीं कर रहे हैं, क्यों नहीं उनको रोल दे रहे हैं, क्योंकि सुपर हीरो की ज़रूरत ही नहीं है, वो अकेले सुपर हीरो हैं, बिना मतलब बॉलीवुड सुपर हीरो हैं, ये समझ लीजिए कि उनमें सारी पावर्स हैं। जहाँ पे कैप्टन अमेरिका और टोनी स्टार्क और थॉर को काफ़ी भारी चीज़ें उठाने में टाइम लगता है, वहीं जॉन इब्राहिम एक बाइक को ऐसे ही जिस पे बंदा बैठा हुआ उठा के और फेंक देते हैं, है ना। सुपर हीरो ही हैं वो हमारे बॉलीवुड के, उनसे ज़्यादा ताकतवर कोई है ही नहीं। और मुझे लगता है कि जॉन इब्राहिम को एक ना एक सुपर हीरो की मूवी तो करनी चाहिए, क्योंकि उनको लोग सुपर हीरो ही बनता हुआ देखना चाहते हैं। अब बेकार में आप ऐसी मूवी जिसमें नॉर्मल आदमी दिखाया जा रहा है उसमें सुपर हीरो वाली चीज़ें दिखा रहे हो, तो भाई दिमाग तो ख़राब होगा ही होगा देख के, और तालियां भी बजाई जाएंगी आपके लिए बहुत ही स्पेशल। तो गाइज़ ये तो हुई जॉन इब्राहिम के, जो कि मुझे निहायती स्टूपिड और बकवास, जिसको देख के ना मुझे मतलब टॉर्चर है, जो एक तरह का बिल्कुल टॉर्चर है, जो trailer देखने के बाद मूवी, मूवी का तो सीन ही नहीं बनता। ऐसी मूवी कौन देखेगा भाई। अब जिनको जो मेंटली डिसबैलेंस होंगे वही देख सकते हैं, बाकी मुझे तो नहीं देखना चीख चीख के देशभक्ति दिखाई जाए। देशभक्ति पे अगर मूवी बनाई है तो जो सरदार उधम जी की जो मूवी आई थी वो देखिए आप, क्या ज़बरदस्त। शेर शाह जो मूवी आई थी क्या ज़बरदस्त मूवी थी, बिल्कुल नो बकवास, और यहाँ सिर्फ बकवास ही बकवास। बात कर लेते हैं अंतिम की, तो अंतिम सलमान भाईजान की मूवी है, और सलमान भाईजान की मूवी की बुराई तो मैं कर नहीं सकता हूँ, लेकिन सलमान भाईजान इस मूवी में जितने दिखाए गए हैं वो trailer में ही दिखा दिए गए हैं। उसके अलावा जो मेन लीड रोल में है वो दूसरा नया लड़का है। और थोड़ी बहुत अगर मैं कहूँ कि ये trailer जो है Satyameva Jayate से तो ज़्यादा ही बेहतर था। अब बात कर लेते हैं तीसरे trailer की, बबली और बंटी। तो ये वाला जो trailer था वो इन दोनों trailer पर मुझे भारी पड़ता हुआ नज़र दिखाई दिया और थोड़ा कन्विंसिंग दिखाई दिया कि मुझे लगता है कि ये मूवी मुझे देखना चाहिए और मैं इस मूवी का थोड़ा वेट कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। उन दोनों की परफॉर्मेंस और trailer में जो चीज़ें दिखाई गई हैं वो बहुत ही कन्विंसिंग लग रही हैं, और देखते हैं आगे मूवी देखने के बाद क्या होगा, क्या रिजल्ट निकल के आता है। लेकिन डैम श्योर कि ये जो दो मूवी हैं पिछली, वो बिजनेस के मामले में इस मूवी से आगे निकल सकती हैं, क्योंकि लोग ऐसी ही मूवी देखना पसंद करते हैं यहाँ पर। तो गाइज़ ये थे तीन trailer, जिसमें दो trailer, एक trailer तो बीच का थोड़ा मैं एवरेज से डाउन मानूंगा, और एक निहायत ही जिसको आप ना लात मार के भगा दिए, देखने की ज़रूरत ही नहीं है। और नंबर तीन पे बबली और बंटी जो रिटर्न कर रहे हैं, जो ज़बरदस्त लगा उसका trailer, वो कन्विंसिंग trailer है, और देखते हैं मूवी के बाद क्या होगा। तो ये थे तीनों trailer के review. जो review मैं करता, trailer के review बहुत कम करता हूँ मैं, और लेकिन ये Satyameva Jayate ने मुझे बिल्कुल फोर्स किया कि मैं इसके बारे में बताऊं कि ये क्या चीज़ है। तो अगर आपको मेरा trailer review ज़रा भी पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में नीचे लिखकर ज़रूर बताएं, और आपको Satyameva Jayate का टू का trailer कैसा लगा ये भी आप ज़रूर बताएं मुझे कमेंट सेक्शन में, क्योंकि मैं आप लोगों की राय जानना चाहता हूँ कि आप में से कोई डॉक्टर के पास तो नहीं गया इस trailer को देखने के बाद। तो गाइज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, साथ में नीचे गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दिए, उससे हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे। तो गाइज बने रहिए और देखते रहिए Smart Movies Walk चैनल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।